Nothing phone 2A का रिव्यू एंड जब भी रिव्यू करने जाते हैं नया एक अपडेट आ जाता है। अभी दो दिन पहले एक नया अपडेट आया एंड उसके बाद फाइनली बता रहा हूँ यहाँ पर कि अभी भी कैमरा में बहुत ज़्यादा चेंज नहीं हुआ है। एंड अगर आप रिव्यू वीडियो इसलिए देख रहे हैं कि आपको कैमरा के बारे में जाना है तो कैमरा यहाँ पर अच्छा देखने के लिए नहीं मिलता है। एंड अंडर ट्वेंटी के अगर कोई डिवाइस ढूंढ रहे हैं जहाँ पर आपको बेस्ट कैमरा चाहिए, आप रियलमी में जा सकते हैं। रियलमी का ट्वेल्व प्रो प्लस ऑफर लगा के मिल जाता है, तीस हज़ार का नॉर्मल प्राइस है, अभी वो पच्चीस के नीचे देखने के लिए मिल रहा है, तो वो बेस्ट कैमरा रहने वाला है। बट ओवरऑल एक अच्छा डिवाइस अगर मुझे बताना हो कि पच्चीस हज़ार में कौन सा लेना है तो मैं Nothing Phone 2a ही रिकमेंड करने वाला हूँ। एंड अभी इस वाले वीडियो में बताऊंगा कि कैसा मेरा एक्सपीरियंस रहा है। नॉर्मल रिव्यू वीडियो जैसा हर एक चीज़ को एक एक करके बताने नहीं वाला हूँ। मैं यहाँ पर पहले बताऊंगा क्या कॉन्स क्या नेगेटिव देखने के लिए मिलता है एंड फिर मैं प्रोज बताऊंगा एंड क्या पॉजिटिव देखने के लिए मिलता है इस डिवाइस के रिगार्डिंग, वो सब कुछ बताने वाला हूँ। एक्सेसरीज मैं क्या यूज़ कर रहा हूँ वो जानने के लिए आप मेरे वीडियोस देख सकते हैं एंड मैंने एक्सेसरीज का लिंक भी डाला हुआ है डिस्क्रिप्शन में। चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले मैं नेगेटिव बताता हूँ या कॉन्स बताता हूँ। तो पहले तो यहाँ पर UFS 2.2 की स्टोरेज देखने के लिए मिलती है। मेरे लिए मेजर कॉन नहीं था क्योंकि मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं आई, बट अगर आप बहुत ज़्यादा फाइल्स वगैरह ट्रांसफर करते हो तो आपको यहाँ पर स्टोरेज स्पेस थोड़ा सा कम देखने के लिए मिलेगा, स्पेशली क्योंकि इस प्राइस रेंज में आपको अभी वन प्लस का नॉर्ड सी फोर देखने के लिए मिलता है with UFS three point one, but वहाँ पर भी कैमरा बेकार है, तो नॉर्ड सी फोर तो मुझे तो ज़्यादा इंप्रेस नहीं किया है। But UFS 2.2 storage है, इसलिए आप देखेंगे जब आप फोटोज वगैरह लोगे तो बहुत हैवी प्रोसेसिंग एंड बहुत देर तक चलती रहती है। हालांकि इस वाले अपडेट में वो प्रोसेसिंग कम करने की, टाइम कम करने की कोशिश करी गई है, बट अभी भी वो देखने के लिए मिलता है। एंड बहुत लोग करेंगे वो एल्गोरिथम की वजह से चल रहा है या प्रोसेसर की वजह से चल रहा है, बट अगर फास्टर स्टोरेज होता वो प्रोसेसिंग टाइम भी थोड़ा सा कम देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट मैं कैमरा के बारे में बताऊंगा, ज़्यादा टेक्निकलिटी में नहीं जाऊंगा, बट इसका कैमरा एवरेज देखने के लिए मिलता है। फ्रंट कैमरा मुझे थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लगा। अगर फ्रंट कैमरा का ही जो एल्गोरिथम चल रहा है वो पीछे में बिठा सकते तो आई थिंक बेटर रहता। बट यहाँ पर और भी बड़ी दिक्कत यह है कि आई थिंक अगर वो स्नैपड्रैगन काउंटर पार्ट के साथ जाते एंड डायमेंसिटी के साथ नहीं जाते तो उनका जो कैमरा एल्गोरिथम वो पिछले दो डिवाइसेस में जो करने की कोशिश कर रहे हैं ऑलरेडी वो दो डिवाइसेस में अच्छा आई थिंक ठीक ठाक वो एल्गोरिथम बिठा चुके थे, बट इस वाले डिवाइस के साथ फिर डायमेंसिटी में उन्होंने काम करना पड़ा डेवलपर्स को एंड आई थिंक इसलिए ज़्यादा अच्छी एल्गोरिथम अभी भी बैठी नहीं है एंड अभी भी ट्राई कर रहे हैं। हर एक सॉफ्टवेयर अपडेट में आपको कैमरा के रिगार्डिंग कुछ ना कुछ देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पर रियर कैमरा में मुझे एज डिटेक्शन में दिक्कत लगती है एंड बहुत ज़्यादा इनकंसिस्टेंट है, at the same time unreliable है। तो कंसिस्टेंसी नहीं है तो रिलायबिलिटी आएगी नहीं, मतलब दस फोटो लोगे तो दो फोटो अच्छी आएगी बट आठ फोटो बेकार ही देखने के लिए मिलेगी आपको। कलर साइंस फिर भी ठीक है एंड फ्रंट कैमरा मैं कहना चाहूँगा अच्छा देखने के लिए मिलता है, बट वीडियो रिकॉर्डिंग भी यहाँ पर बहुत सही है। फ्रंट से आप फोर के वीडियो रिकॉर्डिंग तो नहीं कर पाओगे, बट मैंने फ़ोन वन में भी देखा था, फ़ोन टू में भी देखा था एंड टू ए में भी आपको वीडियो क्वालिटी आपको अच्छी देखने के लिए मिल जाती है। रियर से आप मैक्सिमम फोर के कर सकते हो। तो ओवरऑल मैं कहूँगा कि एवरेज ही कैमरा देखने के लिए मिलता है एंड अंडर ट्वेंटी फाइव के मैंने कहा कि आपको रियलमी का ट्वेल्व प्रो प्लस मिल जाता है।
नेक्स्ट जो बड़ा कॉन है मेरे लिए वो है चार्जर। तो यहाँ पर चार्जर इन द बॉक्स देखने के लिए नहीं मिलता है एंड चार्जर ऑप्टिमाइज भी नहीं है एंड कौन सा चार्जर एकदम फिट बैठेगा वो भी ब्रांड ने कुछ बताया नहीं है। तो इनका जो खुद का सीएमएफ का चार्जर है, सब ब्रांड जो है एंड सिक्सटी फाइव वाट का जो गैन चार्जर देखने के लिए मिलता है वो भी किसी किसी सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद वो इतना ज़्यादा कंपेटेबल नहीं होता है। एंड चार्जिंग जो स्पीड है, जो टाइम है, वो एक घंटे से लेकर दो घंटे तक इंक्रीज हो जाता है। तो नमन भाई ने भी कहा था एंड मैंने देखा हुआ है Nothing Phone वन के साथ भी ऐसा था कि जो चार्जर आप यूज़ करते हैं थर्ड पार्टी चार्जर, वो किसी सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद वो कनेक्टेड डिसकनेक्टेड ऐसा इशू देखने के लिए मिलेगा, तो कंपैटिबिलिटी फिर इशू देखने के लिए मिलती है। हालांकि मैं जो है Nothing Phone 2 जब मैं यूज़ कर रहा था तब से मैं सैमसंग का 25 वाट का चार्जर पीडी चार्जर यूज़ करता हूँ, उसके बाद से मुझे दिक्कत नहीं आई है। बट बहुत लोग उस वाले चार्जर के साथ भी कहते हैं कि कभी कंपैटिबिलिटी इशू आ रही है, बट अभी तक अभी तक तो मुझे Phone 2a के साथ हर एक सॉफ्टवेयर अपडेट के बाद मैं वही चार्जर यूज़ करता हूँ एंड मुझे अभी तक तो दिक्कत नहीं आई है। बट ये एक बहुत बड़ा इशू है जहाँ पर वो खुद के चार्जर को ही ऑप्टिमाइज नहीं कर पा रहे। नेक्स्ट अगर मैं पॉजिटिव्स के बारे में बताऊँ तो यहाँ पर डिजाइन एक बहुत बड़ा पॉजिटिव देखने के लिए मिलता है। बहुत बढ़िया डिजाइन है, अंडर 25 के I think best design वाला स्मार्टफोन एंड यूनिक डिजाइन वाला स्मार्टफोन आपको Nothing Phone 2 ही मिलता है। एंड इस बार भी उन्होंने Glyph लाइट को डिच नहीं किया। अंडर 25 के भी Glyph Interface फुल फ्लेज्ड आपको देखने के लिए मिलता है। जो टॉप टियर का इनका Nothing Phone 2 है वहां पर जितने सॉफ्टवेयर फीचर्स हैं रिगार्डिंग the Glyph lights वो यहाँ पर भी आपको देखने के लिए मिलता है एंड Glyph Lights भी आपको देखने के लिए मिलता है। बहुत रिव्यूअर्स कहेंगे कि हम Glyph लाइट यूज नहीं करते, ये एक गिमिक फीचर है, ये एक दिन दो दिन के लिए अच्छा है, फिर वो जो है छैया छैया वाला एंड डिस्को लाइट वाला वही लगता है। एंड बट जो यूज नहीं करते हैं वो नहीं करते, बट मुझे तो बहुत कूल फीचर लगते हैं एंड मैं कभी कभी डेफिनेटली यूज करता हूँ। कभी कभी मतलब कुछ फीचर्स ऐसे हैं जैसे कि एसेंशियल नोटिफिकेशन मैं हर दिन यूज करता हूँ, फ्लिप टू Glyph मैं हमेशा यूज करता हूँ एंड Glyph प्रोग्रेस बार जब भी मैं जोमेटो यूज करता हूँ तब मैं डेफिनेटली उसे यूज करता हूँ। तो मैं तो यूज कर रहा हूँ। अब बात यह है कि लोगों को हर एक चीज़ की कदर नहीं होती। जब आपके पास Glyph Interface है एंड Glyph Lights है, आप उसकी कदर नहीं कर रहे हो। जब ब्रांड उसे शायद डिच करके निकाल देगी अपने स्मार्टफोन से, तब आप शायद उसकी कदर कर ले। तो ऐसा ही जो है सीन देखने के लिए मिलता है with the Glyph lights. And अगर आप लास्ट दो तीन साल में देखेंगे सॉफ्टवेयर एंड हार्डवेयर के रिगार्डिंग स्मार्टफोन्स में ज़्यादा कुछ नया देखने के लिए नहीं मिला था, बट डेफिनेटली जो Glyph light and Glyph interface है मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा इनोवेशन है जो कि दूसरे ब्रांड्स नहीं कर पाए। एंड अभी नथिंग को देख के टेक्नोपोवा या आपको इन्फिनिक्स के स्मार्टफोन्स में वो देखने के लिए मिल रहा है, बट अभी भी Glyph Interface से बहुत मीलों दूर है। एंड Glyph Interface को जिस तरीके से ऑप्टिमाइज भी किया है, जैसे साउंड के साथ एंड हैप्टिक्स के साथ आपको Glyph Interface ऑप्टिमाइज देखने के लिए मिलता है इस वाले स्मार्टफोन। इवन पहले स्मार्टफोन से ही Nothing Phone 1 में भी वो अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज था from the day one. Next हम सॉफ्टवेयर के बारे में बात करेंगे तो नथिंग ओएस आपको देखने के लिए मिलता है। नथिंग ओएस I think और जो ओजी ऑक्सीजन ओएस था जिसकी बहुत बड़ी कल्ट फॉलोइंग थी एंड जहां पर वन प्लस ने ऑक्सीजन ओएस को छोड़ दिया एंड जहां पर कलर ओएस के साथ उसका बेस कोड मर्ज हो गया, वहीं पर ऑक्सीजन ओएस मर चुका था एंड जहां पर उन्होंने छोड़ा वहीं से नथिंग ने पकड़ा हुआ है। एंड क्योंकि जो सेम सीईओ आपको देखने के लिए मिलता है कार्ल पी वन प्लस में थे एंड फिर उन्होंने Nothing as a brand create किया। एंड जैसे कार्ल पी भी आए, उनके साथ जो डेवलपर्स थे ऑक्सीजन ओएस के, वो भी ऑलमोस्ट 80 परसेंट अभी आपको नथिंग में देखने के लिए मिलता है। एंड इसी वजह से जो फीचर्स है एंड जो सॉफ्टवेयर है न्यू एज ऑक्सीजन ओएस अगर इस टाइम पे होता तो आपको वो नथिंग ओएस जैसा ही देखने के लिए मिलता है। एंड नथिंग ओएस में बहुत सारे फीचर्स जो पहले वन प्लस में हुआ करते थे वो आपको देखने के लिए मिलता है, जैसे कि हाइट ऐप वाला जो फीचर है वो एज इट इज सेम जो ऑक्सीजन ओएस में पहले हुआ करता था वही आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। एंड और भी सारे फीचर जैसे app lock and dual app जैसे फीचर भी अभी आपको देखने के लिए मिलते हैं। एंड अगर मैं कस्टमाइजेशन की बात करूँ तो जो होम स्क्रीन कस्टमाइजेशन जो विजेट्स नथिंग लेके आ रहा है एंड जैसे आप क्विक टॉगल्स को भी होम स्क्रीन में एंड लॉक स्क्रीन में एंड ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में ऐड कर सकते हैं, तो बहुत बढ़िया कस्टमाइजेशन के फीचर्स आपको मिल जाते हैं। And with the Glyph light and Glyph interface जिस तरीके का सॉफ्टवेयर वो बिल्ड कर रहे हैं जिस तरीके के सॉफ्टवेयर अपडेट्स देखने के लिए मिलते हैं, इस वाले स्मार्टफोन में भी आपको थ्री प्लस फोर ईयर का अपडेट साइकिल देखने के लिए मिलेगा। एंड एक महीने में ऑलमोस्ट चार अपडेट्स आ जाते हैं, तो ब्रांड अभी धड़ाके से अपडेट दे रही है एंड हर एक स्मार्टफोन में दे रही है। हालांकि इनका पोर्टफोलियो अभी छोटा है, अभी आगे आने वाले टाइम में क्या देखने के लिए मिलेगा वो नहीं पता है, बट हर एक स्मार्टफोन को एटलीस्ट वो अपडेट्स बहुत ज्यादा दे रहे हैं एंड टाइमली अपडेट्स आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। तो सॉफ्टवेयर के रिगार्डिंग एक बहुत बड़ा पॉजिटिव है। एंड डिजाइन के मामले में मैंने कहा कि डिजाइन जो है अभी Nothing Phone 2a का पीछे प्लास्टिक देखने के लिए मिलता है एंड फ्रेम भी प्लास्टिक है, बट अभी भी एक महीने के बाद भी मुझे ज़्यादा दिक्कत नहीं आई है। हालांकि मैं पीछे पॉलीमर यूज कर रहा हूँ इसलिए स्क्रैचेस वगैरह नहीं आए हैं एंड फ्रेम में भी अभी तक कोई स्क्रैचेस वगैरह नहीं है। तो डिजाइन एक नंबर है, सॉफ्टवेयर आपको एक नंबर देखने के लिए मिलता है। बैटरी बैकअप की अगर बात करूँ तो बैटरी बैकअप भी सही देखने के लिए मिलता है, तो बैटरी बैकअप अच्छी ऑप्टिमाइज्ड है, बट चार्जिंग को लेके जैसा कि मैंने कहा दिक्कत देखने के लिए मिलता है। एंड अगर मैं गेमिंग के बारे में बात करूँ तो मुझे प्रोसेसर पसंद नहीं आया, डायमेंसिटी छोड़ के वो स्नैपड्रैगन का कोई भी प्रोसेसर अभी भी उठा सकते थे एंड अगर थोड़ा सा लेट वो लॉन्च करते तो अभी सेवन जेन थ्री के साथ वो जा सकते थे, बट अभी गेमिंग के लिए पहले ऑप्टिमाइज नहीं था, अभी गेमिंग के लिए ऑप्टिमाइज्ड है and normal day to day task में फ्लूइड एक्सपीरियंस देखने के लिए मिलता है। एज सच मुझे तो कोई दिक्कत नहीं है, बट कैमरा के रिगार्डिंग वो दिक्कत आ जाती है। तो ये सारी चीज़ें मुझे डेफिनेटली पॉजिटिव लगती है। एंड जो डिस्प्ले भी है वो बहुत सही है एंड इस बार पीक ब्राइटनेस भी तेरह सौ निट्स का दिया हुआ है एंड डिस्प्ले की क्वालिटी मुझे सही लगती है एंड फ्रेम के साथ इन्फ्यूज डिस्प्ले आई थिंक अच्छा डिस्प्ले, अच्छा सॉफ्टवेयर, अच्छा डिजाइन आपको देखने के लिए मिलता है। अंडर ट्वेंटी फाइव के आई थिंक एक ऑलराउंडर डिवाइस है जहाँ पर बहुत ही एवरेज कैमरास देखने के लिए मिलता है। एंड ये वाला स्मार्टफोन रिकमेंडेड है एंड बहुत लोग ऑलरेडी परचेस कर चुके हैं एंड करना भी चाहिए। आई थिंक बहुत सही स्मार्टफोन देखने के लिए मिलता है अंडर ट्वेंटी फाइव के। ये था मेरा एक अलग सा रिव्यू। अगर आपको ये वाला रिव्यू पसंद आया भाई आप लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वाले वीडियो में, तब तक देखते रहिए।